वेल्कम बैक फ्रेंज टू दा जीएस प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल दूस्तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे हाले में संपन वे लोग सबाचुनाओ 2019 से most important questions जो की आपकी exam में पूछे जा सकते हैं तो आप पूरा वीडियो completely ध्यान से देखिए और ये इसमें top 20 questions को सामिल किया गया है यानि कि इसमें कुल 20 प्रिशन है और जो last case में 5 questions हैं वो बहुत important है वो आपको जरूर पता होना चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वी यानि कि आपसे question में पूछा गया है कि जो voting percentage रहा है वो overall जो कितना रहा है क्योंकि अब तक का यह सबसे अधिक है तो यहाँ पर जो option in में जो right answer है 67.10% यानि कि सरसर दसम्लब एक 0% यह मद्दान रहा है और यह अब तक का सबसे अधिक मद्दान रहा है मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले चुनाव में यानि कि जो वर्स 2014 में लोग चबा चुनाव हुए थे उसमें जो voting percentage थी वो 66.40% थी जो कि इसते पहले वाले analytics को बताता है ठीक है तो यह आपका first question complete हुआ next question देखते है question number second लोग सबसे चुनाव 2019 में भारत का एक मात्र जिला जहां पर पूरी मदगरना महला उने कराई है तो वो कौन सा जिला है वो आपको बताना है एक्जाम में इस तरह के questions पूछे जा सकते हैं तो यहाँ पर जो option है इनमें जो राइट answer है option A हर्दा यानि कि हर्दा जिले में जो voting की counting हुई है वो सभी महला अधकारियों के दोरा कराई गई है और आपको यह पता होना चाहिए जो जिला है वो किस राज में तो यह आपका है मद्द प्रतेस में राइट नेक्स्ट कोशन देखते हैं question No.3 भाज की सबसे लंबे समय तक मुख्मंत्री रहने वाली पवनकुमार चामलिंग किस राज से विधान सवाचना उहार गई है यानि कि उनकी जो पार्टी है वो अब इस अगले जो सेशन होगा उसमें आप सरकार नहीं बना पाएगी तो वो आपको बताना है वो किस राज किसे संबंदित हैं तो इसका एंसर हो जाएगा सिके option यापर 20 होगा और इससे पहले जो पवर्ण कुमार चामलिंग से पहले ज एक अगली पार्टी की सरकार बनाएगी ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमर फूर ओडीसा की मुखमंत्री की रूप में सपत कौन लेंगी मैं आपको बता दूं कि इस लोकसबा चुनाव में कुछ राज्यों में भी चुनाव और उनमें से एक राज ओडीसा भी ह तो वहाँ पर जिस पार्टी को बहुमत मिला है तो उस पार्टी से संबंद जो नेता है वो कौन है और वो मुखमंत्री के पत की सपत लेंगी तो इसका अंसर हो जाएगा नवीन पतनाइक आप सी सही होगा ठीक है आप कमेंट में जरूर बताइएगा कि ओडीसा में जो वि जो 2019 का जो परडाम रहा है इसकी आधार पर प्रधानवंत्री कौन बनेगी और वो दूसरी वार बनेगी तो इसका अंसर तो आपको पता ही होगा इसका अंसर है रायन बोधी आपसरियां पर एस सही होगा क्योंकि इसमें बीज जेपी को पोड़ पाहमत मिला हुगा है ठीक पर जो ऑप्सन है इनमें जो राय टांसर है तीन सो तीन सीट है यानि कि इसमें जो एंडी है जिसमें की बीजेपी और उनकी पूरे जो सहयोगी दल है वो सामिल है उनकी हम बात नहीं कर रहे हैं इसमें केवल और केवल बीजेपी की बात कर रहे हैं तो उनको तीन सो तीन सी है और ये भी आपको पता होना चाहिए कि यह जो सीटे प्राप्त हुए है थी आपको पता होना चाहिए तो पिछली बार 282 सीटों पर उन्होंने जीत दर्च की थी और इस वर्स वो पिछले वार से भी अडिकबड़ी जीत है ठीक है नेक्स्ट कुशन देखते हैं लोग सभा चुनाओ 2019 में कांगरे इसको कुल कितनी सीटे प्राप्ट हुई है तो यह जो इसमें मुख विपक्षी दल है भारत में तो उसको कितनी सीटे प्राप्ट हुई है यह भी आपको पता होना चाहिए तो इसके एंसर हो जाएगा यहाँ पर जो आपके सामने दिये सब्सक्राइब कितनी इसमें सीटे मिली थी तो वह मिली थी 44 यानिकी 44 सीटे राइट नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमर एट लोग सब्सक्राइब चुनाओ 2019 में तीसरी सबसे बड़ी पार्टी कौन बनी है अब आपको बता होना चाहिए पहले जो सबसे बड लेकिन जो तीसरी स्थान पर जो पार्टी रही है वो आप से पूछी गई है उसका एंसर हो जाएगा डियम की ऑप्सन या पर सी सही होगा ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमर 9 विपक्ष्च का दर्जा पाने के लिए कुल कितने सांसत होना जरूरी है यानि कि जो ठीक है अब यहां पर एक पॉइंट मैं आपको बताना चाओँगा कि ये जो प्रप्त की गई है जो भी इसमें होगा किस आधार पर पपच्पन फीटे होना चाहिए मैं आपको बता दू कि लोगसभा मेँ जितनी सीटे होती है ओवरॉल 552 सीटे होती है तो कुल फीटों का की की भी नहीं है तो इस बार भी ये पद नहीं मिल पाएगा ठीक है नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमर्ट 10 इस लोगसभा चुनाओ के साथ साथ कुल कितने राज्यों में विदान सभा चुनाओ भी संपन हुए है इनकी इस बार कितने ऐसी राज्य जिनमें अंद्रदेश सिक्किम और अड़ाचल प्रदेश ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमर्ट 11 लोगसभा चुनाओ 2019 में एंडी यादि नेशनल डेमोक्रेटिक अलाइंस जो कि बीजेपी का एक पूरा शंक्ठन है उसको कुल कितनी सीटे मिली है यानि कि बीजेपी के जिसमें 303 जो सीटे हैं वो अकेले बीजेपी की है ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमर्ट 12 लोगसभा चुनाओ 2019 में अमेठी लोगसभा सीट को किसने जीता है जो कुछ विशेश सीटे हैं वो भी आपको पता होना चाहिए वो किसने जीती है तो बहुत ही सिंपल क्वेशन है आपके सामने तो इसका एंसर होगा इसमृती इरानी ऑपसने आपड़ डी सही होगा आपको यह पता ही होगा कि यह जो सीट है वो पिछले कई बाहर से रहुल गांदी जीतते आए हैं हलांकि वो इस वर्स नहीं जीत पाए है याँपर बीजेपी की इसमृती इ जीती है नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नवर थर्टीन सबसे चर्चित रही बेगुसरा है लोगस्वा सीट किसने जीती है देगी यहां पर मैं आपको बता दो कि इसमें कुल जो प्रमुक उम्मीदवार थे वो रहे थे तनवीर हसन कनया कुमार और गिर्रास सिंग ठीक ह है और यह बहुत ही चर्चित और विश्यस परकार की सीट रही ती जिससे पुरी देश की नज़त थी ठीक है नेक्स्ट कुशन देखते हैं क्वेशन नमर 14 लोगस्वा चुनाओ दोए उननेस में भारती जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में कुल कितनी सीटें जीती है यहने कि जो देश का सबसे बड़ा राज है लोगस्वा सीख्टों की एकवर्डिंग जिसमें कुल असी सीटें आती है उसमें जो बीजेपी है उसने कुल कितनी सीटें जीती है तो इसका एंसर हो जेगा ऑप्सन सी 62 सीट हलांकि एंडिये के जो टोटल सदस हैं उनको मिलाक लेकर 64 सीटें लेकिन बीजीपी ने अकले इसमें 62 सीटें जीती है राइट नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमर 15 लोगस्वा चुनाओ 2019 में प्रधानमंत्री नर्याद मुदी किस सीट से चुनाओ जीते हैं तो एक और चर्चत सीट की यहां पर बात कर लेते हैं जो कि प् इंपोर्टेंट हैं और वह आपको पता भी होना चाहिए जो कि लोगस्वा की प्रष्णों की लियास से बहुत इंपोर्टेंट है नेक्स्ट कुशन देखते हैं क्वेशन नमर 16 निम्न मैंसी कौन सा एक लोगस्वा का छेत्रफल के अंसार सबसे बड़ा निर्वाचन छेत हैं तो यहां पर जो ऑप्सन है इनमें जो राइट अंसर है मद्द प्रदेश ऑप्सन सी सही हुगा अब आपको पता होना चाहिए कि मद्द प्रदेश में अभी कितनी सीटें सुरक्षित की गई है तो कुल छे सीटों को सुरक्षित किया गया है अनसूचे जंजातियों के लिए क्योंकि वहां पर अनसूचे जंजातियों की जो जंसंख्या है वो भारत में सबसे अधिक है और आप इस में confused मत होईएगा कि स इस स्थिती में अपनी जमानद हो देता है यदी उसी प्राप्त नहां हो सकें यानिकि कि संते ओंगे कि इस पर्तियासी की जमानद जब्त हो गई है तो एविएसी कौन सी कंडिशन है तो यह भी आपको पता होना चाहिए लोग सबसे रेलेटेड डू है तो इस question का जो right answer है वो है एक बटिच है यानि कि वैद मतों का अगर एक बटिच है पार्ट अगर वो नहीं पापाता है तो वो जो है उसकी जमानत जब्त हो जाती है ठीक है यानि कि एक बटिच है मत आपको प्राप्त करना ही होगी otherwise आपकी जमानत है जमानत द्रासी है वो आपकी जब्त कर ली जाएगी ठीक है next question देखते है question number 19 लोगसबा चुनाओ में जर्बाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए नियूनतम आयू सीमा कितनी है यानि कि अगर आप सांसत बनना चाहते हैं अगर आप चुनाओ लड़ना चाहते हैं तो आपकी नियूनतम उम्र कितनी होना चाहिए इसमें बड़ा ही confusion रहता है कभी-कभी इसका answer जो students है वो 18 वर्स कर देते हैं लेकिन जो इसका जो right answer है वो option C 25 वर्स क्योंकि जिसने भी पद है इनकी जो IOC में है वो आपको पता होना चाहिए राष्टपती पदी के लिए कितनी होना चाहिए उपराष्टपती पद के लिए कितना होना चाहिए प्रधान मंतरी पद के लिए कितना होना चाहिए राजपाल के लिए कितना होना चाहिए तो ये आपको पता होना चाहिए ठीक है नेक्स्ट कॉश्चन देखते हैं लोगसवा में राज्यावार सीटों का वंटन सन 1971 की जनगर्णा पर आधारत है ये निर्धारण किस वरस तक यथावत रहेगा यानि कि जो सभी राज्यों में लोगसवा की जो सीटे हैं उनका जो बढ़वारा है जैसे उत्तर प्रदिस में 80 सीटे हैं ठीक है दिल्ली में साथ सीटे हैं तो इसका जो निर्धारण किया गया था वो 1971 की जनगर्णा पर आधारत था और उस समय पर ये तै किया गया था कि ये कब तक वैद रहेगा तो इसका एंसर हो जाएगा आपसन बी यानि कि वरस दो जर चबबिस तक यानि कि वरस दो जर चबबिस तक इसी परकार से सीटों के निर्धारण रहेगा और इसके बाद इसका फिर से मुल्यांकन किया जाएगा और कुछ राज्यों में सीटें बढ़ाईं घटाईं जा सकती है ठीक है तो ये आप ध्यान रखेंगे कि ये जो सीटें हैं जो कुल 552 सीटें हैं उनका निर्धारण वरस दोजर चबबिस तक इसी परकार से रहेगा और इसके बाद इनका परिवर्दन किया जा सकता है ठीक है तो ये रहा आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने लोग सभा से रिलेटेड कुल 20 कोश्चन कवर किये जिसमें 15 कोश्चन डारेक्ट अभी करेंट लोग सभा चुनाव से थे और बाकी के जो 5% थे वो आपके लोग सभा टॉपिक से रिलेटेड इंपोर्टेंट जी के कॉश्चन थे जो आपने देखी हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो कोई कमेंट बॉक्स में बताईए आपको वीडियो कैसा लगा और अपने फ्रेंट्स को ये वीडियो शियर जरू किजिए ठीक है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार